हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ अल्ला ना करे कोई चोर उचका पार्टी सदर बन जाए क्या तोहीन अदालत का मुर्त के जमाद का सरवरा बन सकता है पार्लिम्ट को बन्यादी जान्चे से मतसादम गानून बनाने का इख्टियार नहीं अलेक्शन आक्ट के खिलाब दर्खास्तों की समाथ के दोरान चीफ जस्टिस के रिमाद दो डाकू जैसे अलफ़ाज इस्तमाल करने जो है नवाज शरीफ की फिर गरज बरस फैसले मानने से इंकार अब ये लोग पार्टी सदालत से हटाना चाहते हैं जजजेज और सियासतदानों की जबान में तुर्खोना चाहिए साबिक वजिर आजम की एह जसाब अदालत के बाहर गुफ्टगू मकदमा जूट का पलंदा दुनिया देख रही है क्या हो रहा है हाइन और कानून को तमाशा बनाकर फरार हुए का लाम एस्टियल में होना चाहिए मरियम नवास की भी कड़ी तनकीद चरीफ फैमली को एक और जचका एस्टसाब अदालत में नवास शरीफ मरियम और सब्दर की हाथरी से इस्तस्ना की दर्कास से मुस्तरफ कर दी फ्लैक्सिप और अलजीजिया जिमनी रेफरेंसिस की नखूल जी पराहा भूते खान साथ जो जूटों के आईजी है आईजी नियाजी साथ को मश्वरा देता हूँ जो यहां पर एक ठाटे मारता वा समंदर है इस बात की गवाई दे रहा है कि अगले एलेक्षिन में मदारियों जर्दारियों और जूटे किलारी को शिकस्त तर्वाज होगी अगले एलेक्षिन में मुखार्फین की शिकस का दावा, कपटान को सियास्ट चोड़ने का मशवरा काम्याब होकर कराची पिशावर को लहुर जैसा बनाने का एलान धूटों के आईजी बताएं शुहत्तर मेगावाट बिजली कहा है शवाज शरीफ का बूरे वाला में जलसे से धुआ धार खिताब सारा एक करप्शन का माफिया है इन सारों को डर लगा हुआ है कि अगर नवाज शरीफ को कन्विक्शन हो गई करप्शन में कन्विक्शन से बचने की वज़ा से ये सारे ड्रामे हो रहे हैं लोदरा के एलेक्शन में इन्होंने ऐसा पैसा खर्च किया लोगों को बदलाने में चेंज करवाने में ये वोट लेने में सिर्फ मकसद एक है कि अदलिया के ओपर प्रेशर डाला जाए कि किसी तरह एनारों मिल जाए एक और एनारों की कोशिश हो रही है शाहिद खाकान अबबासी फिर कटपतली वजीर आजम करार लोधरा एलेक्शन में पैसे खर्च करने का इल्दाम प्यासी एहतजाश पर बहशतगर्दी के मुकदमात गर जम्हूरी अमल है इम्रान खान के बांसर्स प्राने खिलारी की महारत माइक कैच कर लिया कफ्तान का हेलिकॉप्र गुजरने पर दिल्चस्त तब सरा यह वह बिगास साथ तो नहीं आ रहा है सिस्पी तशद्द के सिमरान खान ने इस तसना और बरियत की दर्खास दायर कर दी पॉलिस को नोटिस जारी अगली समाथ 26 परवरी को होगी कानूनी तकाज़े पूरे किये एकडाम का लदम खरार दिया जाए साथदार ने सेनेट एलेक्शन के लिए काफ़दात नामजदगी मुस्तरद होने के खिराफ अपील डायर कर दी मूदी सरकार के सर पर खून सवार कंट्रोल लाइन पर फिर भारत की देशत गर्दी बटल सेक्टर में स्कूल वैन पर फाइरिंग ड्राइवर शही इंडियन पोर्सेज मुस्तलसल शहरियों को निशाना बना रही है आईस्पियास का भायान बिंट्रोल लाइन के बटल सेक्टर में विलाइस्टर फाइर इंग भारती डेपटी हाई कमिशनर के डेफ्टर खारजा तलबी स्कूल वैन पर हमले में ड्राइवर की शहादत पर एहतिजाज पीडीपी स्कीन मुश्किल आसान वतन काट टी शर्ट खाती अब कामी शनासी कार्ट शनास के तौर पर इस्तमाल होगा आलमी चीप का बड़ा एलान 31 माई तक वतन कार्ट के इस्तमाल की भी इजाज़त आलमी चेलरिस्ट पाइनसिंग वाचलिस्ट में फसानी की चालो पर पाकिस्तान मुतहरक पाइनचल टास्पोर्ट के नए तरीक एकार पर तहफ़जात का इज़ार मत्सद इक्तिसादी तरकी को रोकना है तरजमान दफ्टर खारजा की ब्रीशन पाइन पर नहीं हूँ तो बार बार बहादराबाद क्यों बुलाते हो कवर भाई बताएं उनका उस्ताद कौन है पारुक सतार के सामालाथ, सरबरा को दूज से मक्खी की तरह निकालने वाले कारकुरों से कैसे मुखलिस हो सकते हैं, मीडिया से गुफ़त दूज़ मुटाहदा बानी के खिराफ मनी लॉंडरिंग की तैकिकात का दाइरा वसी एफाई ए ने पारुक सतार और राउस से देखी समेट एमकेम के दास अराखी ने पारले में को तलफ कर लिया मुटाहदा रहनमा सल्मान मुजाहिद के खिलाफ मकदमाद कराची पुलिस ने रुक ने पार्मी एसेमली की गिरफ़तारी के लिए स्पीकर को तहरीरी दर्खास देदी मैमो केट केस में हुस्टैन हकानी के गिर्फ शिकन जास्ता सुप्रिन कोर्ट ने अमरीटा में साबिक सफीर के वारंट गिरफ़तारी जारी कर दिये साब उनके लिए इंट्रिपोल को खत लिए बीटी एफाई ये था भायान साबिक चैमेन मतरूक अबक फिवलाग बोर आसे फास्मी हाता अधालत से गिरफ़तार जिन मुकदमात में जमानत नहीं उसमें फक्रें तीवजा सिर्थ साकिम निसार की हिदाए जैनब गत्रिक के इस कुसूर की नंधी परी की जान लेने वाले जरिंदे इमरान का अंजाम परी मुकदमे का फैसला महफूस हफ़े को सुनाया आएगा जूद की खीमत बढ़ाओ कराची में गवालों का इहतिजाज भेंसे वजिर आला हाउस ले जाने की कोशिश पर पुलिस का लाटी चार्ज केलिंग नैसल हाईवे मेदान जंग मुझाहरीन का पत्पराओ कई के रफ़ता कराची में शारा है पाकिस्तान पर अलमनाख हाथा ट्रॉक्स में मोटर साइकल सवार बाफ बेटी को रॉन डाला दोनों जान बहग मुझाहराद का इहतिजाज मुल्जिन के रफ़तार पेसलाबाद में बस की तक करते बारा साला लड़का जाम वहाग लवाहिकीन का मेद सड़क पर रखकर एसिजाज मुझाल मुझाहरीन की तोड़ फोर गाड़ी फूंग दी ड्राइवर गिरफ़ता पेसलाबाद की कपरा मार्कित में आग कई दुकाने मलभे का धेर दो अफराद जाम वहक दीज मोटर साइप में और स्करों का समान जल जाया हफ़जाबाद स्कैंडल का ड्रॉप स्थीन बरामध हुआ मवाद, बोन, मैरो और स्पाइनल प्लूइड ना निकला मुल्जमान का पॉलिग्राफ टेस्ट, रिपोर्ट मुतलब का महत्मों को इर्चाब पेसलाबाद में मारूफ ब्रैंड का गंदा धंदा खवातीन के चेंजिंग रूम में फुक्या कैमरे नस्ब करने वाले मरकजी मुल्जिम FIA लाहॉर के हवाले बाज आपका तहकिकाश चुरू होगा कोई ऐसा भी के खालिप को न जाने शायर को वो अच्छा है पर बतनाम बहुत है बल्ली मारा की गली खासिल जान और असनला खान मिर्जा अनुशा की आज एक सो उन्चा बहावलपूर में तेर्मी चॉलिस्तान जीफ रैली क्वालिफाइंग राउंड का हवजादा सुल्तान में चीफ दिया लिफाइट चैंपियन नादिर नफ्वी का दूसरा नमबर चार खेर मुल्टी और तीन हावाथीन ड्राइवर जी एक्स सबसे पहले आपको बताएं अलेक्शन एक 2017 के इसकी समात हुई और सुप्रीम कोट में तीन डुपनी बेंच के गरम गरम रिमाक्स सामने आए अल्ला ना करे कि कोई चोर उचक का पार्टी सदर बन जाए ये कहना था चीफ जस्तिस ऑपाकिस्तान का उन्हें कहा कि नहीं मान सकता कि कोई डगेज्च पार्टी सदर बन कर हकुमत करे इस मौके पर जस्तिस एचाज और एक्स आराकीने पारलिमेंट से वो कराएगा जो वो खुद नहीं कर सकता एक मिसाल दे दें कि नाएल चक्स ने पार्टी टिकेट तक्सीम किये हूँ सुप्रीम कोट में इलेक्शन एक 2017 केस तीन रुपनी बेंच ने समात की चीफ जेस्टिस आकिम मिसार ने अपने रेमाक्स में कहा कि अल्ला ना करे कि कोई चोर उचक का पार्टी सदर बन जाए वो नहीं मान सकते कि कोई डिकेट पार्टी सदर बन कर हकूमत करे मुल्के वज़र आसम भी कहते हैं कि वही वज़र आसम है नूली के वकील सल्मान अकरम राचा ने कहा नवासरीब को पार्टी राकी ने सदर मुन्तखिब किया सैनेट के लिए कवाइद के मताबक टिकेट जारी किये काख़ाद नामज़की के बाद टिकेट का मौमला माजी का हिस्सा बन चुका है जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि एक मिसाल दें कि नाइहल शख्स ने पार्टी टिकेट तक्सीम किये हो चीफ जस्टिस ने अटॉर्णी जेनरल से इस तफसार किया कि बिल पर काइमा कमेटी में क्या हुआ कैसे ये बिल पार्लिमेंट में पेश और मन्सूर हुआ चीफ जस्टिस का कहना था कि पार्लिमेंट को बुनियादी धांचे से मुतसादिम कानून बनाने का इख्तियार नहीं उसे जाने भारत ने एक बार फिर अपना मकरूद चेहरा दिखा दिया मूदी सरकार पर है जंगी जनून सवार लान अफ कंट्रोल के बचल सेक्टर में बच्चों की स्कूल वैन पर फारिंग करके नौजवान ड्राइवर को शहीद कर दिया बच्चों की स्कूल वैन पर फारिंग करके ड्राइवर को शहीद कर दिया बच्चों की स्कूल वैन पर फारिंग कर दो कर दो